नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका हमारे चैनल EXAMSABHA में। आज एक बार फिर से हम भारत के आधुनिक इतिहास के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो उसमें one of the most important reason for 1857 revolution जो हुआ था, ठीक है, जो रिवॉल्व हुआ था, तो उस क्रांति अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जो प्रमुख कारण रहे हैं उसमें से एक प्रमुख कारण जो है वो आपका हड़प नीति, अर्थात मतलब जो Doctrine of lapse हुआ था उसको जो डलहौजी के द्वारा व्यापक तौर पे इंडियन राजाओं के ऊपर अप्लाई किया गया था, इसको अठारह सौ सत्तावन की प्रमुख क्रांति का कारण माना जाता है। तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे आखिर ये Doctrine of lapse क्या था, क्या डलहौजी ने इसकी शुरुआत की थी या फिर डलहौजी डलहौजी ने इसको बढ़ाने का प्रयास किया था। समझना ध्यान से। तो पहली बात ये समझते हैं कि लॉर्ड डलहौजी आखिर ये है कौन, ठीक है, कहाँ से आया है, ठीक है, और इसके बैकग्राउंड क्या रहा है, ये भारत कब आया, ये सारी बात समझने की कोशिश करेंगे। तो 1848 से लेकर के अठारह सौ छप्पन तक ये गवर्नर जनरल रहा था इंडिया का, और ये स्कॉट का रहने वाला था, स्कॉटलैंड का रहने वाला था, ठीक है। और ये 1848 से लेकर के अठारह सौ छप्पन, मतलब लगभग आठ साल आप मान सकते हो कि लगभग आठ सालों तक ये हमारे भारत में था एज ए गवर्नर जनरल, ठीक है। सो अठारह सौ सैंतालीस में क्या हुआ कि कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो थी, ठीक है, उसकी शुरुआत हुई थी। तो उन्होंने ये Doctrine of lapse अर्थात ये हड़प नीति, भारत में हड़प नीति की शुरुआत जो थी वो डलहौजी ने नहीं की थी, बल्कि डलहौजी के एक साल पहले ही डॉक्ट्राइन ऑफ जो नीति है वो पहले ही लागू कर दिया गया था। और ये एक साल पहले नहीं है, अभी मैं आपको लिस्ट दूँगा तो आप देखोगे ये अठारह सौ की इसकी शताब्दी की शुरुआत से ही प्रारंभ हो चुका था। वो किसी न किसी कारण के बस अवैध तौर पे भारतीय राजाओं के राज्य को अपने में मिला लेते थे, ठीक है। ये सारी बातों की शुरुआत अभी समझेंगे। जैसे कि पहले ही शुरू हो चुका था, इसके द्वारा शुरू नहीं किया गया था। कई बार एग्जामिनेशन में ऐसा पूछ लिया जाता है कि Doctrine of lapse जो था लॉर्ड डलहौजी के द्वारा शुरू किया गया था, कथन सही है कि गलत है, तो लोग क्या कहते हैं भावुकता में आकर के सही लगा देते हैं, जो कि आपका प्रश्न का उत्तर गलत हो जाएगा। आगे समझते हैं, उसके द्वारा व्यापक तौर पे लॉर्ड डलहौजी के द्वारा हड़प नीति को अपनाया गया था। कहने का मतलब ये है कि जब लॉर्ड डलहौजी गवर्नर जनरल बन के आया था तो ये नीति पहले से मौजूद थी, लेकिन उसको ये नीति अच्छी लगी और उसने इसको बढ़ चढ़ करके इस पर काम करना शुरू किया। कुछ बस इतना ही था। अठारह सौ एटीन फिफ्टी नाइन तक ये आपका जो हड़प नीति है वो चलता रहा। उसके बाद आप जानते हो कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भी हुई, जिसका प्रमुख कारण रहा कि जिसकी वजह से ये पर्टिकुलर चीज़ बंद हो चुकी थी, ठीक है, हड़प नीति को बंद कर दिया गया था, ठीक है। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का एक प्रमुख कारण जो है वो आपका हड़प नीति भी मानी जाती है, क्योंकि इससे जो अलग अलग क्षेत्रों में जो राजा थे, चाहे अवध का राजा हो, ठीक है, इसी तरीके से आपका पेशवा राजा हो, तो इन सभी ये सभी क्या थे, इस बात से दुखी थे। तो इसी को देखते हुए हम समझते हैं कि आखिर ये हड़प नीति क्या थी, Doctrine of lapse क्या था। तो अगर किसी भारतीय राजा का उत्तराधिकारी नहीं होता है, उत्तराधिकारी में भी अगर लड़की होती है तो उसको नहीं माना जाएगा। जैसे झांसी की रानी इसकी जीता जागता उदाहरण है, वो अपने पिता की पुत्री थी लेकिन पुत्री को नहीं माना जाएगा। अगर कोई भी उत्तराधिकारी, पुत्र उत्तराधिकारी या फिर पुरुष उत्तराधिकारी नहीं होता है तो उस राज्य को भारतीय, उस पर्टिकुलर भारतीय राजा के राज्य को, उसके क्षेत्र को अंग्रेजों के द्वारा उसको हड़प लिया जाएगा। इसी नीति को क्या कहते थे, हड़प नीति या फिर Doctrine of lapse के नाम से जाना जाता था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रमुख कारण है, इसको मैंने आपसे आपसे पहले ही बताया, इसकी चर्चा कर चुका हूँ मैं। अब समझते हैं कि आखिर इस पर्टिकुलर Doctrine of lapse का फीचर क्या है? फीचर से मतलब है कि इसमें क्या विशेषताएँ थी, कि क्या बातें इंक्लूड की गई थी, उसको समझते हैं। इसमें यह है कि आप जानते हो कि प्रिंसली स्टेट प्रिंसली स्टेट मतलब ऐसे स्टेट थे जिसको अंग्रेज़ों ने या ईस्ट इंडिया कंपनी ने उन पर आक्रमण करके उनको हरा दिया था और उनको पेंशन देना शुरू कर दिया था, या फिर कह सकते हैं कि उनसे रेवेन्यू वाला अधिकार छीन लिया गया था। लेकिन जो सिविल और मिलिट्री पावर है, मिलिट्री पावर तो नहीं कह सकते, सिविल जो पावर है वो अभी भी उन राजाओं के पास था, मतलब राजघराना हुआ करता था, उन्हीं के देखरेख में प्रिंसली स्टेट जो है वो शासन करते थे। तो उसको क्या किया गया कि अगर कोई भी मेल उत्तराधिकारी नहीं होता है या पैदा करने में असफल रहता है तो उस राज्य को कंपनी अपने में मिला लेगी और प्रिंसली स्टेट का जो स्टेटस है वो खत्म हो जाएगा। ठीक है, अगर मान लीजिए कोई एडॉप्टेड सन है तो वो शासन नहीं पा सकता, वो राज्य नहीं कर सकता, इस तरह के नियम बनाए गए डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स में। और उसको पेंशन दिया जाएगा क्या? उसको पेंशन भी नहीं दिया जाएगा, सिर्फ पर्सनल प्रॉपर्टी है। पर्सनल प्रॉपर्टी से मतलब क्या है, उसमें मतलब जितने भी सोने चांदी रखे होंगे या फिर उसके जितने भी उसकी ज़मीन जितनी भी होगी, ठीक है, उन क्षेत्रों से कुछ ज़मीन वगैरह उसको दे दिया जाएगा। लेकिन ध्यान रखने वाली बात क्या है कि उसको शासन का अधिकार नहीं मिलेगा और इसी के साथ साथ उसको पेंशन भी नहीं मिलेगा। अगर एडॉप्टेड सन है तो उसको पेंशन देने से भी उन्होंने परहेज कर दिया, उन्होंने कहा कि नहीं, उसको पेंशन भी नहीं प्राप्त होगी। अब समझते हैं कि डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के अंतर्गत ऐसे कौन कौन से राज्य थे जो अंग्रेजों की इस नीति का शिकार हुए। तो जैसा कि मैंने बताया कि अठारह सौ सैंतालीस से शुरुआत हुई थी इसकी, मतलब व्यापक तौर पे, लेकिन इसी तरह का कुछ मिलता जुलता घटना जो है वो अठारह सौ सदी के शुरुआत से ही मिलना शुरू हो गया था। जैसे जयंतिया, ये 1803 में शुरुआत हो गई थी, मतलब उन्नीसवीं सदी के शुरुआत से ही। इसी तरीके से कोझिकोड 1806 में इसी हड़प नीति के द्वारा लागू अंग्रेजों ने मिला लिया था इसको। गुलेर, ये भी 1813 में मिला लिया गया था। कन्नूर का जो क्षेत्र है 1819 में मिला लिया गया था। किठूर का क्षेत्र है 1824 में मिला लिया गया था। और जो किठूर का क्षेत्र है ये आपका प्रमुख घटनाओं में से एक आता है, कई बार एग्जामिनेशन में इसको पूछा जा सकता है, इसलिए मैं इसको टिक लगाया है। इसी तरीके से कुतलेहर, ये 1825 में मिला लिया गया था। कोडागू जो है अठारह सौ पैंतीस चौंतीस में, कांगड़ा का क्षेत्र अठारह सौ छियालीस में, सतारा का क्षेत्र अठारह सौ अड़तालीस में, जैतपुर का क्षेत्र आपका अठारह सौ उनचास में, संभलपुर का क्षेत्र अठारह सौ उनचास में, भगत झांसी जो आपका झांसी का रीजन आता है अठारह सौ पचास में, उदयपुर जो आपका राजस्थान के अंतर्गत आता है अठारह सौ बावन की बात करेंगे तो उसमें है, क्योंकि मैंने पहले बताया कि अठारह सौ अड़तालीस से लेकर के डलहौजी अठारह सौ छप्पन तक था और फिफ्टी नाइन तक ये आपका हड़प नीति चलती रही थी। झांसी को उसने उन्होंने मिला लिया अठारह सौ तिरपन में, नागपुर का जो क्षेत्र है उसको अठारह सौ चौवन में, ठीक है। तो इतने कुछ प्रिंसली स्टेट थे जिनको मैंने यहाँ पे डिस्कस किया कि इसको हड़प नीति के तहत अंग्रेजों ने आप अपने में मिला लिया, ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने में मिला लिया। आप समझते हैं कि कुछ प्रमुख राजाओं के बारे में, जैसे नाना साहब की बात करें जो कि आपका बाजीराव पेशवा द्वितीय का दत्तक पुत्र हुआ करता था। अभी इसके इसके बारे में नाना साहब के बारे में मैंने अलग से वीडियो बना रखा है, उसको आप जा करके देख सकते हो। तो उनको न तो राज दिया गया न ही पेंशन दिया गया, उनको पेंशन और राज्य दोनों से इनकार कर दिया गया कि आप उसके योग्य नहीं हैं। इसी तरीके से अगर बात किया जाए अवध, अवध जो है, अवध का जो शासन है, तो उसको भी इन्हीं मापदंडों के तहत जो है अठारह सौ सत्तावन के जस्ट पहले इसको मिला लिया गया था। और यही सारी कुछ वजहें रही थी जिसकी वजह से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है वो उसका एक बड़े क्रांति का रूप ले लिया था। अब समझते हैं कि इसका प्रभाव क्या रहा। कई भारतीय राजा जो है उनका राज्य छिन गया था, ये आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का कारण भी बना। राजा असंतुष्ट थे और कई राज्यों को तो अवैध तरीके से, अवैध कारण बता करके उनके राज्य को छीन लिया गया। जैसे अब कुछ मैं एग्जाम्पल दूँ, जैसे मान लीजिए कोई राजा है, और वो पुत्र उसका पैदा हो भी गया है, लेकिन उसको इस कुछ अलग अलग तरीके से कारण बता करके उसको अयोग्य दर्शाया जाता था। इसलिए वो सब दुखी थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में उन्होंने पार्टिसिपेट किया। नाना साहब हो गए, झांसी की रानी हो गई, उनका पेंशन समाप्त कर दिया गया, क्योंकि झांसी की रानी जो थी वो पुत्री थी तो वो योग्य नहीं थी। नाना साहब दत्तक पुत्र थे तो वो भी योग्य नहीं थे। इस तरीके से अठारह सौ छप्पन में डलहौजी के बाद क्रांति का कारण माना जाता है। जब अठारह सौ छप्पन में डलहौजी का सेवा समाप्त हो गया तो उसके बाद अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, उसका प्रमुख कारण यही हड़प नीति को माना जाता है। इस तरीके से आज की वीडियो में हमने डिस्कस किया डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स, जिसको हड़प नीति के नाम से जानते हैं। इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें। धन्यवाद।